हलो फ्रेंड्स, वेलकम मैं चैनल, कैसे हैं आप आई हो पच्छे ही होंगे, देखिए आज मैं न्यू डिजाइन का क्रोशिया का पैटर्न लेकर आई हूँ, यह देखो, बहुत ही अच्छा बहुत दो कलर से बनाया हुआ यह पैटर्न है, बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है, यह किसी भी प्रोजेक्ट पर इस्त्माल कर लो, काडिगन में, बच्छो के स्वेटर में, कलेच वगारा बनाओ, फ़र्स वगारा बनाओ, किसी भी प्रोजेक्ट पर इस्तमाल कर लो, बहुत ही अच्छा दिखाई देता है, चलिये मैं आज इसको बनाना सिखाऊंगी, मैं दो कलर से यलो और ब्लू कलर की उलन से बनाऊंगी और यह देखो मेरे पास दस नमबर का फ्रोसिया है मैं इससे बनाऊंगी तो हम देखो यलो कलर से पहले नीचे हम चैन बनाएंगे इस तरह से हम चैन बनाएंगे इस तरह से हम पहले नीचे हम चैन बनाएंगे जितना हमें चोड़ाई चाहिए उसे साब से हम चैन बना लें यह देखे हमने इतनी चैन बना ली अब इसके बाद हम इस फर्स्ट रो में पूरे में सिंगल क्रोसिय बनाएंगे इस तरह से सिंगल क्रोसिय बनाते हुए पस्ट रो कंप्लीट करेंगे इस तरह है पूरी फर्स्ट रो बनानी है सिंगल क्रोसिय बना दिया आप सेकिंड रो भी हम सिंगल क्रोशियां ही बनाएंगे एक दो चैन बनाएंगे और फिर दुबारा से हम पूरी रोव में हम सिंगल क्रोशियां बनाते हुए इसको कंप्लेट करेंगे पना लोव में हम आतना टुबारे से इसका हाओ। झाल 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 यह देखो पूरी लाइन हमने इंगल करोश्या से बनाई अब यहां से हम दूसरा कलर लगाएंगे मैं ब्लू कलर लगा रही हूँ आप अपने पसंद से कोई साभी कलर से बना सकते हैं जो आपको पसंद हो इस तरह से मैं ब्लू कलर लगा रही हूँ इसमें यहां पर चैन बनाएंगे एक, दो, टीन, चार चार चैन बनाएंगे इस तरह से यहां पर लग जाएंगे और यह जब पर्स्टर होल दिखाई दे रहा है इसमें से हम डवल क्रोशिय बनाएंगे इस तरह से हम डवल क्रोशिय बनाएंगे ऐसे सिंगल सिंगल वाला ऐसे एक दो तीन तीन हम डवल क्रोशिय इस तरह से बनाएंगे यह तीन डवल क्रोशिय बनाएंगे एक, दो, तीसरे होल में हम इसको अटैच करेंगे सिंगल क्रोशिय से इस तरह से सिंगल क्रोशिय से अटैच किया हमने अब यहाँ पर एक, दो, तीन तीन चैन बनाएंगे और फिर इस होल में से हम फिर डवल क्रोशिय बनाएंगे ड़ इस्दोड है ग्रेट बनाएंगे एस्टी बनाएंगे ड़्याँ़ ग्वल आश बनाएंगे वग्वल तीन, फिर इसको हम तीसरे होल में अटाज करेंगे सिंगल क्रोश्या से, फिर यहां चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन चैन बनाएंगे, फिर यहां डबल क्रोश्या बनाएंगे, इस तरह से, एक, दो, तीन, तीन सिंगल क्रोश्या बनाएंगे, फिर एक, दो, तीन, तीसरे होल में, फिर हम इसको अटाज करेंगे, जेखो फ्रेंट्स, इस तरह से हमारा डिजाइन यह बन के आएगा, इसी तरह डिफिट करते जाएंगे, हम, एक, दो, तीन चैन बनाएंगे, फिर सिंगल क्रोश्या, डबल क्रोश्या बनाएंगे इसमें, इस तरह से एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोश्या बनाएंगे, फिर हम इसमें अटैज करेंगे, तीसरे होल में, इस तरह से, फिर यहां पर, अब हमारी फूरी रोड यह बन गई, अब यहां पर हम, एक, दो, तीन, चार चैन बनाएंगे, यहां पर हम इस तरह से सिंगल क्रोश्या सेट एच करेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार चैन बनाएंगे, फिर सिंगल क्रोश्या सेट एच करेंगे, इस तरह हैं, फिर एक, दो, तीन, चार, चार चैन बनाएंगे, फिर सिंगल क्रोश्या सेट एच करेंगे, इस तरह हैं, तीन, चार, चार चैन बढाएंगे, फिर अटेच करेंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर यहाँ पर अटेच करेंगे, इस तरह से ही हमारी यहाँ की लाइन कम्प्लीट हो जाती है यहाँ पर, फिर हम यहां से यलो की लाइन लगाएंगे, यलो कलार लगाएंगे, यहां पर चेन बनाएंगे, फिर एव, दो, तीन, चार, चार चेन बनाएंगे, और यहां पर पहले ही उसमें सिंगल क्रोशियर जो बनाया था, उसमें हम डबल क्रोशियर बनाएंगे, तीन, इस तरह से, एप, दो, तीन, ऐसे टेवल क्रोशियर बनाएंगे, फिर यहां पर सिंगल क्रोशियर को बगल में हम इसको इस तरह सिंगल क्रोशियर से अटेज करेंगे, ऐसे, फिर यहां पर हम एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे, फिर शिंगल क्रोशियर के अंदर से, डबल क्रोशियर बनाएंगे, उस तरह से, एक, दो, फिन, फिन बनाएंगे, अब फिर हम इहां पर अटेज करेंगे, इसको, इस तरह से, यह देखें, ऐसे बनाते हुए, बाल-बाल देपिट करेंगे, इस बैटन, एक, दो, तीन चैन बनाएंगे, फिर दुबारा से, इसमें, डबल क्रोशियर बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर हम यह यहां पर इसको टेज करेंगे, इस तरह से, फिर देख, दू, तीन चैन बनाएंगे, फिर दूबल क्रोशियर जैसे, एक, एक, फ्रेंस, एक, वो लेंगे हम, इसमें से, ऐसे करको टेले, एक से निकालेंगे, फिर दूसरे से, फिर दीसरे से, इस तरह निकालेंगे, ऐसे निकालते हुए, ऐसे गुनाएंगे, फिर आम इसको यहाँ पर अटैज करेंगे, ऐसे, तो इस तरह हमारा यह पैटर्न बनेगा, फिर इसके उपर फिर चैन बनाएंगे, दो, तीन, चार, चार चैन बनाएंगे, चार चैन बनाने के बार, फिर हम इसमें यहाँ पर सिंगल प्रोशेसे से इसको टेज करेंगे, ऐसे, फिर एक, दो, तीन, चार, चार चैन बनाएंगे, फिर यहाँ टैज करेंगे, फिर एक, दो, तीन, चार चैन बनाएंगे, फिर यहाँ टैज करेंगे, फिर चार चैन बनाएंगे, फिर यहाँ टैज करेंगे, इस तरह से फ्रेंट्स, बार बार रिपीट करने से हमारा यह पैटर्न, देखो, ऐसे बनके आ जाता है, यह पैटर्न देखो, कितना सुन्दर दिखाए दे रहा है, इस तरह से बनके तयार हो जाता है, तो फ्रेंट्स, मेरा डिजैन आपको पसंद आया हो, मेरे वीडियो पसंद आया हो, तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सस्क्राइब करें, ज़र ज़र शियर करें, वेल आइकन जरूर प्रेस करें, थैंक यू, बाई बाई